तो दोस्तों अगर आपके पास भी Redmi 9a 9i device है और Xiaomi वाले ने नया अपडेट देकर पेनाल्टी के नाम पर आपसे special features हैं वो काट लिए हैं, तो आप उनको किस तरीके से री इनेबल करोगे वो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो यहां पर देख सकते हो आपको special features नज़र नहीं आ रहे हैं। अगर special features आपके फ़ोन से चले जाते हैं तो आपको क्या-क्या नुकसान होते हैं सबसे पहले मैं वो आपको दिखा देता हूं। तो सबसे पहला नुकसान ये होता है कि आप जब यूट्यूब वगैरह या फिर कोई भी अदर ऐप को यूज कर रहे हो जिसमें आप वीडियो देख रहे हो, लेकिन आपको वीडियो नहीं देखना है, ओनली यहाँ पर आपको उसका साउंड सुनना है, ऑडियो सुनना है। तो ऐसे में दोस्तों आपको जो नुकसान होता है वो ये होता है कि यहाँ पर दोस्तों आपको कोई भी स्लाइड बार देखने को नहीं मिलता है, जिससे कि दोस्तों आप लोग उसे बैकग्राउंड में प्ले नहीं कर सकते हो। तो ये नुकसान आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन में गेमिंग करते हो तो गेमिंग करते समय आपको एक नुकसान होता है, वो ये कि आपको Game Turbo ही देखने को नहीं मिलता है। और दोस्तों अगर आपके पास 9a 9i device है तो ये चीज़ आप लोग भली भांति जानते होंगे। इसके अलावा भी दोस्तों बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर Split Screen का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। जैसा कि इस जो Split Screen होती है उससे आप एक फ़ोन में दो ऐप्स को यूज कर सकते हो, आपकी स्क्रीन स्प्लिट हो जाती है, वो चीज़ यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलती है। आपको lite mode देखने को नहीं मिलता है, जिससे कि अगर आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा लो हो गई है तो आप lite mode लगाकर अपनी बैटरी को सेव कर सकते हो। लिमिटेड ऐप्स को आप वहाँ पर लगा सकते हो, जिससे कि उनका आपका जो बैटरी है वो बचेगा और आप अपना फ़ोन का यूज भी कर पाएंगे। इसके अलावा और क्या दोस्तों यहाँ पर आपको जो है नहीं मिलेगा डुअल ऐप्स वगैरह का ऑप्शन। तो ये सब चीज़ दोस्तों यहाँ पर आपको मिसिंग हो जाती हैं। लेकिन इस वीडियो को देखते देखते तो लगभग आप पाँच छः मिनट में ईजिली दोस्तों इनेबल कर पाओगे special features को, और जितने भी फीचर्स मैंने आपको बताए हैं सबको आप दोबारा से इनेबल कर पाओगे। इसके लिए आपको कोई रूट करने की ज़रूरत नहीं है, फ़ोन में कोई भी यहाँ पर आपको TWRP वगैरह इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल दोस्तों आपको जो काम करना है, आपको अपने फ़ोन को थोड़ा सा डाउनग्रेड करना है। यहाँ पर डाउनग्रेड करने के लिए आपको कोई रोम वगैरह इंस्टॉल करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ मैं आपको कुछ ऐप बताऊंगा जिनको आपको डाउनग्रेड करना है, आपको ओल्डर वर्जन पर जाना है और फिर ईजिली आपके फ़ोन में जो है वो special features आ जाएंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी आप जो फ़ोन देख रहे हो वो Redmi 9 सीरीज़ का तो नहीं है, लेकिन मैं आपको जानकारी देने के लिए ये दिखा रहा हूँ। तो इसमें special features पहले से ही इनेबल हैं, लेकिन दोस्तों आप लोगों के पास Redmi 9a device है ना, या फिर 9i device है, तो उसमें आप ट्राई करना, 100% ये काम करता है। और दोस्तों आप लोग ट्राई करके कमेंट करके भी बता सकते हो। अगर कोई एरर आता है तो दोस्तों वो भी आप कमेंट कर सकते हो। बाकी मैंने डिस्क्रिप्शन में सब कुछ लिख दिया है कि अगर एरर आता है तो आपको क्या करना है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा कुछ एरर नहीं आएगा। जो एप्लीकेशन मैं आपको दूंगा हो सकता है वो इंस्टॉल ना हो, तो आपको उनकी किस तरीके से इंस्टॉल करना है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहाँ से आप ऐप डाउनलोड कर लेना। दो ऐप्स हैं, दोनों को डाउनलोड करना है।
तो यहाँ पर देखो दोस्तों, आपको सबसे पहला ऐप जो है ना वो देखने को मिलेगा सेटिंग का। तो ये सेटिंग ऐप है ना, ये दोस्तों आपको इसे अपडेट करना पड़ेगा। तो मैंने जो ऐप दिया है वो आप यहाँ पर डाउनलोड कर लेना। तो डाउनलोड कर लोगे ना दोस्तों, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले जो सेटिंग आपके फ़ोन में होगी उसे uninstall करना पड़ेगा, यानी कि उसके अपडेट को uninstall करना पड़ेगा। तो उसे uninstall करने के लिए सिंपल दोस्तों यहाँ पर आपको जाना होगा ऐप्स में। आप लोग ऐप्स में जाना, ऐप्स में जाने के बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स में जाना और यहाँ पर सर्च कर लेना आप लोग सेटिंग। तो यहाँ से आप सेटिंग्स को सर्च कर लेना, देख सकते हो यहाँ पर ये सेटिंग्स मिलेगा। तो ये आपको दोस्तों दो ऐप नज़र आ रहे होंगे, तो आप में से यहाँ पर जिसमें भी uninstall अपडेट का ऑप्शन मिले आप लोग यहाँ पर उसे uninstall कर देना। इसके बाद यहाँ पर आपको दोस्तों दूसरा जो ऐप है वो है सिक्योरिटी ऐप। आपको उसको भी दोस्तों यहाँ से जो है ना उसे आपको uninstall करना है उसके अपडेट को। तो यहाँ पर जो सिक्योरिटी ऐप है आपको इसको भी यहाँ से कर देना है uninstall. Uninstall करने के बाद मैंने जो ऐप्स बताए हैं दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपके साथ जो शेयर किए हैं, जो यहाँ पर मैंने आपके लिए दो ऐप्स दिए हैं वो आप डाउनलोड कर लेना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करने के बाद उसे इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल आपको एक बार अपने फ़ोन को जो है रीबूट कर लेना है। आपको यहाँ से रीबूट पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन को कर लेना रीबूट। और रीबूट करने के बाद दोस्तों फिर जैसे ही आपका फ़ोन ओपन होगा ना, तो आपको क्या करना है, आपको अपनी सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाना, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शन आपके सामने दिखाई दे रहा होगा digital wellbeing and parental control का। तो इसके नीचे आप देखना यहाँ पर स्पेशल फीचर आपको नज़र आ जाएगा। अगर यहाँ पर नज़र नहीं आता है तो दूसरी जगह आपको कहाँ देखना है दोस्तों, वो यहाँ से दोस्तों आप एडिशनल सेटिंग में जाना। एडिशनल सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, स्क्रॉल डाउन करना, यहाँ पर आपको फ्लोटिंग विंडो देखने को मिल जाएगा। अगर आपको फ्लोटिंग विंडो देखने को मिल रहा है तो आपको यहाँ पर स्लाइड बार देखने को मिलेगा और आप लोग स्लाइड बार पर क्लिक करना और जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर जो गेम्स नज़र आ रहा है ना, ये है दोस्तों आपका Game Turbo. यहाँ से आप जितने भी ऐप्स को ऐड करना चाहते हो वो ऐड कर सकते हो। इसके नीचे आपको देखने को मिलेगा वीडियो ऐप्स, इस पर क्लिक करोगे तो ये दोस्तों आपका video tool box है। तो ये video tool box में आप जितने भी ऐप्स को ऐड करना चाहते हो वो कर सकते हो। देख सकते हो मैंने यहाँ पर यूट्यूब को करके रखा हुआ है, इसे कर लेना। और अगर आप चाहते हो कि ऑलवेज आपके सामने यहाँ पर जो स्पेशल फीचर है वो शो हो जाए तो आप लोग ये कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पर ये इस तरीके से आपको शो होना नज़र आ जाएंगे और यहीं से आप लोग सारे ऐप्स को जो है ओपन कर पाओगे। अब दोस्तों आप देखोगे कि आप यहाँ पर यूट्यूब चालू करते हो तो यूट्यूब में भी आपको यहाँ पर स्लाइड बार नज़र आ रहा होगा। सिंपल आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो आप बैकग्राउंड में भी वीडियो प्ले कर सकते हो। यहाँ पर आपको एक साउंड का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से video tool box देखने को मिल जाता है।
और इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर जो है Split Screen वगैरह भी यहाँ से मैनेज कर पाओगे। तो ये दोस्तों आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। सिंपल आपको दो ऐप्स को यहाँ पर इंस्टॉल करना है जो कि मैंने आपको दिए हैं। अगर ऐप्स इंस्टॉल नहीं होते हैं तो दोस्तों आप लोग पहले से जो इंस्टॉल है उनको उनका अपडेट अनइंस्टॉल करना। इसके बाद दोस्तों ईजिली आप दोनों ऐप्स को जो है इंस्टॉल कर पाओगे और इंस्टॉल करने के बाद एक बार रिबूट करना, आपके फ़ोन में special features आ जाएंगे। और ये दोस्तों मेथड वर्किंग है और ये मेथड दोस्तों हंड्रेड परसेंट work करता है। फिर भी अगर आपके फ़ोन में नहीं work करता है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपकी जो Redmi 9a 9 series का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ होगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।